Like करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि फौरी तौर पे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जब भी हम एक नया वीडियो रिलीज करें। जय हिंद। अब अफगान तालिबान पहुंच गया अफगानिस्तान के काबुल, वो भी 15 अगस्त को। हम सब लोग आजादी का जश्न मना रहे थे और वहां पे दंदनाते हुए अफगान तालिबान घुस गई एकदम काबुल के अंदर। अफगान आर्मी ने सरेंडर कर दिया। जितना तालिबान को खुशी नहीं हुई है, जितना तालिबान को खुशी नहीं हुई, जितना इस्लामिक स्टेट यानी कि दाइश को खुशी नहीं हुई, जितना अलकायदा को खुशी नहीं हुई, उससे कहीं ज्यादा हुई पाकिस्तानियों को खुशी। ऐसी खुशी कि मानो रिश्तेदारी में कहीं शादी हो रही हो। पूरा पाकिस्तान, पूरा पाकिस्तान खुशी में लोटपोट एकदम बिल्कुल के जैसे बहुत बड़ा कुछ हो गया हो, बहुत बड़ा कुछ जश्न मना रहे हो, त्यौहार हो गया हो कोई। और हां, एक और बात, पाकिस्तानी मीडिया को देखिए दोस्तों, पाकिस्तानी मीडिया तो ऐसा मैं आपको बताऊं कि जैसे अब ऊपर से कोई उतर कर आ गया फरिश्ता जो उनकी हर मांग पूरी कर देगा, जैसे इनको अलादीन का जिन्न मिल गया हो। बहुत खुशी। जरा इस पे एनालिसिस करेंगे आज, थोड़ी सी बहस करेंगे, ब्रेकिंग न्यूज भी लेंगे बीच में। एक बड़ा मजेदार प्रोग्राम होने वाला है, बने रहिए। मैं शुरुआत करता हूं हामिद खान साहब आपसे, और मेरी आपसे गुजारिश है सर, आप जब आप बोलें तो यहां पे क्या है, एक दूसरे के ऊपर हम लोग नहीं बोलते अक्सर, तो मेरी ये रिक्वेस्ट है, मैं आपको इंटरप्ट नहीं करूंगा। आप सर बिना सांस लिए बोलते हैं, आप, आप सांस ले लें बीच में सर, पूरी इजाजत है इस प्रोग्राम में सांस लेने की, और आप लिमिटेड बोलें।
चलें।
हामिद खान साहब, मैं अब खान टू खान होगा, सुबुही खान और हामिद खान, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। अच्छा एक बात बताइए हामिद खान साहब, क्या बात है ये, इतने ढोल नगाड़े पाकिस्तान में, तालिबान आ गया, तालिबान आ गया, तालिबान आ गया, ऐसा क्या तवक्को है आपका तालिबान से? ऐसा क्या क्या चाहते हैं आप तालिबान से? आप ये बताइए, आप लोग क्यों इतने खुश हैं? मैं जानना चाहता हूं, फिर मैं भी वही खुशी मनाऊं आपके साथ। आप क्या चाहते हैं सर तालिबान से जो आप लोग इतने खुश हैं? मैंने देखा, मैंने पच्चीसों प्रोग्राम देखे, सारे न्यूज एंकर बिल्कुल जमीन पर लौट गए कि तालिबान आ रहा है, क्यों?
Thank you very much Gaurav. देखिए, बात यह है कि चलें, इससे एक बात तो आपने मान ली बड़े वाज़ेह तौर पर कि पाकिस्तान के अंदर इंडिया के सारे कोशिशों के बावजूद एक इकट्ठ है, एक यूनिटी है और सब एक ही जुबान बोल रहे हैं। एक तो ये बात होगी। अब क्यों हम तालिबान के आने पे खुश हैं, इसकी दो तीन वजूहात हैं। एक वजह तो ये है कि पाकिस्तान को जो खतरा था कि जब ये अमेरिका जाएगा तो यहाँ वहां पर एक युद्ध हो जाएगा, जंग होगी, सिविल वॉर होगी, ऐसा कुछ नहीं हुआ। कोई खून नहीं गिरा, काबुल में गोली नहीं चली और तालिबान ने उस उनसे टेक ओवर किया है जो पिछली हुकूमत करप्ट तरीन हुकूमत थी, ऐसी हुकूमत थी जो ना तो अवाम के साथ थी बल्कि डॉलरों को बैग और गाड़ियों में भर के ले जा रहे थे। पाकिस्तान का सिर्फ एक ही मेन मोटिव था कि काबुल के अंदर ऐसी हुकूमत आए जो ना सिर्फ काबुल में अफगानिस्तान की पब्लिक की नुमाइंदा हो, उसके साथ साथ किसी भी मुल्क, चाहे वो भारत हो या कोई भी मुल्क हो, उसके लिए काम ना करे बल्कि अपने अवाम के लिए काम करे। और भारत का वो एजेंट बनकर एनडीएस और रॉ का जो पूरी दुनिया को एक नेक्सस नजर आता था और पूरी दुनिया को पता था, वो खत्म होना चाहिए।
जी ठीक है।
देखें, हम ये बात जानते हैं कि पाकिस्तान के बॉर्डर,
जी हामिद खान साहब, मुझे जी बिल्कुल बिल्कुल बहुत बड़ी साजिश है। हिंदुस्तान पूरे दिन कुछ काम नहीं करता सर, इकोनॉमी कोने में डालो, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कोने में डालो, स्पेस प्रोग्राम कोने में डालो, स्पोर्ट्स कोने में डालो, एग्रीकल्चर कोने में डालो, सब लोग बैठ के सर एक जगह मोदी जी बैठते हैं, अमित शाह जी बैठते हैं, डोभाल साहब बैठते हैं, हमारे आर्मी चीफ, सब बैठ के दिन रात सर, दिन में करीब चार चार मीटिंगें होती हैं, साजिश वन, साजिश टू, साजिश थ्री, साजिश फोर। सर हम पूरे दिन बैठ के सिर्फ साजिश करते हैं। और हमारी जो थ्री ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है सर, सुनिए मेरी बात, मेरी बात सुन लीजिए अहमद खान साहब, जो हमारी थ्री ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है और इंडिया का जो इतना रुतबा है, दबदबा है, वो इसीलिए है क्योंकि हम पूरे दिन बैठ के सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करते हैं।
मैं इसका जवाब दूं?
वेरी गुड, बहुत अच्छा लगा आपकी बात सुन के। सुबुही खान साहब, आप एक बात बताइए, मैं आपसे पूछता हूं, ये जो तालिबान को लेके इतने खुश हैं पाकिस्तानी, क्या इनको ये एहसास नहीं है कि तालिबान क्या, ये कह रहे हैं करप्ट है, करप्ट है तो उनका नवाज शरीफ कौन सा दूध का धुला हुआ था, वो सबसे बड़ा करप्ट आदमी है, और जरदारी उसका भी बाप है, और इमरान खान पर्सनली करप्ट है कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन इमरान खान के जो नीचे दो चार लोग हैं वो तो जबरदस्त किस्म के करप्ट है।
जी।
माफिया आपका, वाटर माफिया से लेकर आपका मिल्क माफिया से लेकर दुनिया भर का करप्शन है।
एग्जैक्टली।
सबसे बड़ा करप्शन का फाउंटेन हेड फौजी फाउंडेशन, ये सिविलियंस को कॉन्ट्रैक्ट नहीं लेने देते, जर्नैल खुद ही पैसा खा रहे हैं दबा के, है ना। इससे बड़ा करप्शन क्या हो सकता है कि तीन सौ सत्तर पैंतीस से हट गया, तीन सौ सत्तर पैंतीस से हट गया, बोला साहब बगल में हिंदुस्तान है, हिंदू है, तुम्हें खा जाएगा खा जाएगा, मुझे तीन साल का एक्सटेंशन दे दो। तीन साल का एक्सटेंशन ले लिया, इंडिया ने तो कुछ नहीं करा। तीन साल का एक्सटेंशन लेके भाई साहब बैठ गए, बाजवा साहब इनके आर्मी चीफ। इससे बड़ा करप्शन क्या हो सकता है सुबह जी?
जी जी देखिए गौरव जी, मैं एक बात जरूर आज बोलना चाहती हूँ, आपने बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन उठाया है कि देखिए इस्लामिक स्टेट का मिथ टूटना जरूरी है। ये लोग आवाम की बात करते हैं, ये लोग बोलते हैं कि वो करप्ट है, हम बहुत दूध के धुले हैं। ये लोग दूध के धुले हो ही नहीं सकते क्योंकि इनकी आइडियोलॉजी ही गलत है। रिलीजन एक बहुत पर्सनल चीज होती है, अल्लाह से रिलेशनशिप अलग होती है, स्टेट लॉज अलग होती हैं। इस्लामिक स्टेट नाम की कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करती है, ये इन लोगों का बनाया हुआ सिर्फ एक क्रिएशन है। दूसरी बात, आज पूरी दुनिया के मुसलमानों को पता चल गया है कि इस्लामिक स्टेट और इस्लामिक स्टेट के नाम पे सत्ता चलाने वाले लोग क्या हैं। आज अफगानिस्तान में पंद्रह पंद्रह साल की बच्चियों को घरों से निकाल के ले जाने वाले ये तथाकथित मुसलमान ही हैं। बुर्का ना पहनने पर महिलाओं के साथ हिंसा हो रही है, चौराहे पे महिलाओं को हंटर से मारा जा रहा है, लेडी गवर्नर्स को, पायलट्स को कैप्टिव बनाया जा रहा है और ये लोग बात करते हैं आवाम की।
आज वो समय कि हम सबको, पूरी दुनिया को अफगानिस्तान की महिलाओं और अफगानिस्तान के <clears throat> लोगों के साथ खड़ा हो जाना चाहिए। लेकिन एक बहुत बड़ा लेकिन है इसमें गौरव जी, मैं अफगानिस्तान के लोगों से भी ये आह्वान करती हूँ, उनसे ये अपील करती हूँ और जो भी मुसलमान मुझे सुन रहे हैं उनसे अपील करती हूँ कि इस्लामिक स्टेट रातों रात नहीं बन जाता है। जब एक वैचारिक अनुकूलता बनाई जाती है इस्लामिक स्टेट के लिए, आपको तब बोलना चाहिए। जब इस्लाम के नाम पे आपको चार्ज अप किया जाता है, जब दूसरे पंथों से, दूसरे देशों से आपको अलग किया जाता है, जब दूसरे रिलीजन को मानने वालों को काफिरों का सर्टिफिकेट बांटा जाता है।
जी आ, आ, बिल्कुल। जी आपने देखा किस तरीके से यहाँ पे आ, फायरिंग हो रही थी और हामिद खान ये बोल रहे थे कि साहब तालिब खैर तालिबान दूध के धुले हैं साहब, वो टेररिस्ट थोड़ना है, वो आतंकवादी दहशतगर्द थोड़ना है, वो बच्चे हैं, नन्हे मुन्ने राही हैं और अपने देश के सिपाही हैं। जी सुबुही जी, आप कुछ बोल रही थी, उसके बाद मैं जाता हूं हामिद खान से बात करने।
जी जी गौरव जी, मैं ये बोल रही थी कि सभी मुसलमानों को, पूरे विश्व के मुसलमानों को अपनी आंखें खोलनी चाहिए कि जिस मातृभूमि में वो पैदा हुए हैं उस मातृभूमि का सम्मान करें।
जी
अगर इस्लाम के नाम पे आपको अलगाववादी, कट्टरवादी बनाया जाता है तो उस चीज का विरोध तभी करिए। अगर अफगानिस्तान के लोग जब 2015 में सेम यही चीज सीरिया में हो रही थी तब आवाज उठाते तो आज ये उनके साथ नहीं होता। जब अफगानिस्तान में हिंदू बेटियों को मारा जा रहा था तब अगर आवाज उठाते तो आज उनके साथ ये नहीं होता। तो देखिए, ये कर्म का फल भी हमें भोगना पड़ता है। बहुत बहुत ही दुख की बात है कि मुझे ये कहना पड़ रहा है गौरव जी, लेकिन मनन नहीं करेंगे, आंखें नहीं खोलेंगे तो उस श्राप से, उन चीखों से, उन तकलीफ से हम बचे नहीं रह सकते हैं।
जी जी बिल्कुल आ,
ये मैसेज मैं जरूर पूरे विश्व के मुसलमान तक पहुंचाना चाहती हूँ।
जी बिल्कुल जी बिल्कुल सुबुही खान, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। हामिद खान साहब एक बात बताइए, मलिया जी मैं थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगी, आ, फिर मैं उनसे भी सवाल लूंगा और श्वेता त्रिपाठी भी उनसे एक सवाल पूछना चाह रही हैं मलिया हाशमी जी से आ, जब वो आएंगी। अच्छा हामिद खान साहब एक बात बताइए, आप लोग चाह क्या रहे हैं? आ, आपने वो इमेजेस देखी थी, वो बच्चे तालिबान की खुशी में तराना गा रहे हैं, तालिबान जिंदाबाद, ये जानते हुए कि तालिबान ने अगर गाना गाते, तालिबान ने गाने वाने बैन कर दिए, by the way just for your information sir, अगर आपको नहीं पता हो, तालिबान ने गाने बैन कर दिए तो तालिबान की खुशी में भी गाने गाएंगे वो भी गुनाह है, उसके लिए भी मार देंगे वो लोग। तो क्यों बच्चों को ऐसा बहकाते हैं सर कि आओ चलो बच्चों मिलकर तालिबान की खुशी में गाना गाएं? पाकिस्तान का झंडा नीचे करके वहां पर तालिबान का झंडा ऊपर कर दिया, इस्लामाबाद के बीचों बीच। भारत की साजिश है
अच्छा, नहीं, भारत की साजिश नहीं है।
सर। हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि देखिए ये ये रमनीक मान जी बैठे हैं वहां पे।
मुझे समझ ये नहीं आती है कि भारत, भारत मुझे जी जी
सर एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हामिद खान साहब एक मिनट, माफी चाहूंगा। ये रमनीक मान जी बैठे हैं वहां पे, ये बहुत साजिश करते हैं पाकिस्तान के खिलाफ, इनका काम ही यही है। और मैं मैं रमनीक पाजी आपके पास आऊंगा थोड़ी देर, आप फिर साजिश कर सकते हैं टीवी पे।
मैं, मैं जवाब देता हूँ, मैं जवाब
हाँ हामिद खान साहब आप बताइए, आप साजिश, ये साजिश करेंगे थोड़ी देर में, आप बताइए।
मैं ये कहूंगा, मैं ये कहूंगा, मैं ये कहूंगा कि अभी जो श्वेता जी वीडियो दिखा रही थी कि जी तालिबान फायरिंग कर रहे हैं, इस तरह की अगर एक वीडियो जिसमें कुछ पता भी नहीं चल रहा और उस पर आप एक पूरा नैरेटिव बिल्ड कर लेते हैं, ये रिपब्लिक टीवी का बड़ा फेलियर है।
जी
I wish के रिपब्लिक टीवी वो दो चार सौ वीडियोस भी दिखाए जहां शहर में अमन है। मैं जब खाना जंगी की, सिविल वॉर की, टर्मॉइल की बात करता हूं तो उसका मकसद ये है कि जी वहां अल्लाह ना करे हजारों लोगों की जानें नहीं जा रही, हत्या नहीं हो रही है। दूसरी बात ये कि आज आपकी अभी न्यूज़ में दिखाया कि कितने इंडियन जो हैं वो काबुल से बाई एयर वापस आए हैं, आज 400 इंडियंस और आ रहे हैं। ये सब कुछ इसीलिए हो रहा है कि तालिबान अलाउ कर रहे हैं कि पीसफुली आप चले जाएं। अगर तालिबान अगर वहां पीस ना हो तो तालिबान किसी को भी ना आने दें।
जी
एक बात और आप जहन में रखें कि पाकिस्तान, पाकिस्तान ये चाहता है कि जी तालिबान जो हुकूमत बना रहे हैं वो हुकूमत इंसाफ के ऊपर होगी, वो हुकूमत किसी मुल्क की साजिश का हिस्सा नहीं बनेगी।
बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी
हम नहीं चाहते हैं, आप कह रहे हैं ना जी मोदी जी बैठे हुए हैं और ये सारे बैठे हुए हैं, दिन में चार बार कर रहे हैं, तो मैं ये कहूंगा, एक मिनट मुझे दे दीजिए, आप मुझे एक मिनट दे दीजिएगा, एक मिनट दे दीजिएगा।
जी बिल्कुल, मैंने मैंने आपकी बात समझ ली हामिद खान साहब। हामिद खान साहब मेरे और भी गेस्ट हैं, माफ करिएगा। जी बिल्कुल, मैं मैं आपके पास आऊंगा सर, चार बार और आऊंगा आपके पास, डोंट वरी.
आखिरी बात, आखिरी बात, आखिरी, आखिरी बात।
ये ये डिबेट डिबेट खत्म नहीं हुई हामिद खान साहब, डिबेट खत्म नहीं हुई, अभी दोबारा आऊंगा आपके पास, दोबारा आऊंगा और पूरा मौका दूंगा आपको जहर उगलने का। बिल्कुल जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। सबूत तो पाकिस्तान में चलन देखिए है नहीं सबूतों का। रमनीक मान जी मैं आपके पास आता हूं, रमनीक मान जी, और अनइंटरप्टेड मैं आपको दो मिनट दूंगा, जैसे मैंने ये ये फिर ये भी रमनीक मान बनना चाहते हैं। सर आप खान है, वो मान है, खान का हो गया सर, मान को बोलने दीजिए प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। मान साहब बोलने जरा अगर आपकी इजाजत हो तो। रमनीक मान जी एक बात बताइए, ये तो कह रहे हैं साहब कि बिल्कुल अमन के फरिश्ते हैं तालिबान, तालिबान ने कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा, दूध पीते बच्चे हैं और ना वो चोरी करते हैं सर, ना वो कुछ गलत काम करते हैं, बड़े ईमानदार हैं, दूध के धुले हैं एकदम। ये इन्होंने तो सर्टिफिकेट की दुकान या प्रिंटिंग प्रेस छाप दी सर यहां पे। मान साहब
नहीं, चलिए, जब पाकिस्तानियों से तो और आप तवक्को भी क्या करते हैं तो और क्या उम्मीद रखते हैं आप पाकिस्तानियों से? इनका तो यही कहना है। अब देखिए, समझने वाली बात यह है कि जिस तरीके से तालिबान ने एक अपने लेटर हेड के ऊपर एक फरमान जारी किया कि 15 साल से लेकर 40 साल के बीच की जो महिलाएं, औरतें, बच्चियां हैं, उनको तालिबान के लड़ाकों के हवाले कर दिया जाए, उनसे निकाह करेंगे, क्या करेंगे वो ये जाने। वो भी उनका एक स्वरूप है, एक उनकी शक्ल है। दूसरा, जिस तरीके से चौक के बीच में औरतों को उनने राइफल की बटों से मारा है, उनने कौड़े बरसाए हैं, वो भी देखा है। उससे पहले पत्थर मार मार के अफगानिस्तान एयरफोर्स की जो एक महिला अफसर थी उनको मारा। उसके अलावा पहले ही जब इनका समय था, फुटबॉल स्टेडियम के बीचों बीच औरतों को उनके सिर में गोली मार के एग्जीक्यूट करते थे। ये भी तालिबान का स्वरूप है, इसके अंदर आप कोई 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 शक या शुबा मत रखिएगा। और इतने ही अच्छे हैं, इतने ही सच्चे हैं, इतने ही भोले भाले हैं, तो औरतें क्यों उतरी भाई सड़क के ऊपर? आप बताइए, अफगानिस्तान में काबुल में क्यों उतरी? और जो औरतें उतरी उनके घर में घुस घुस के उनको ढूंढ ढूंढ के क्यों मारा? और एक बड़ी दिलचस्प मैं बात बताऊं आपको मेजर साहब, तालिबान को समझना है तो आपको क्वेटा शुरा, आपको पेशावर शूरा और आपको ये मेहरान शाह शूरा समझना पड़ेगा क्या है ये हक्कानी नेटवर्क का। इनके ऊपर पांच मिलियन डॉलर का जो इनाम रखा हुआ है। तो ये सब वही लोग हैं जिन्होंने मिलके अब तालिबान के अंदर या काबुल के अंदर या अफगानिस्तान के अंदर जाके अब अपना शासन स्थापित करने का प्रयास कर रहे हैं या कर ही रहे हैं। बहुत हद तक पंजशीर को और कुछ इलाकों को छोड़ के वहां पे ये अभी काबिज में है और कई जगह इनको रेजिस्टेंस फेस भी करनी पड़ रही है। पर हकीकत यह है कि जो जिस तरीके से आप इस्लामाबाद में या फाटा में, जिसको अब केपीके कहते हैं, और अलग अलग जगहों पे, मुख्तलिफ जगहों पे आप देख रहे हैं कि जिस तरह तालिबान के झंडे लगाए जा रहे हैं, तो पाकिस्तान की आम आवाम भी अब ये फौज की डीप स्टेट की सियासत से, इनके रूल से, अब इमरान खान के रूल से दुखी हैं। चाहे वो स्पिन बोल्दाक के रास्ते पहले लॉजिस्टिक, फाइनेंस, पैसा, मिलिट्री लड़ाके भेजने का काम किया इन्होंने, वो रास्ता है चमन लाल बेग का, जहां से ये कंधार रोड पे, चमन कंधार रोड पे इन्होंने स्पिन बोल्डाक से इन्होंने बहुत सपोर्ट किया तालिबान को। अब वही तालिबान, मैं आपको मुबारकबाद देता हूं पाकिस्तानियों, तुमने बहुत कोशिश करी, तुमने अमेरिका को धोखा दिया, तुमने तालिबान को वहां लगाया, तुमने जो सही हुक्मरान है, जो रियल रिप्रेजेंटेटिव्स है अफगानिस्तान के, उनको तुमने बाहर निकाला। अब वक्त वो आ गया है कि ये तालिबान का झंडा जो है वो इस्लामाबाद में तुम्हारे प्रेसिडेंट हाउस पे, तुम्हारे प्राइम मिनिस्टर हाउस पे, तुम्हारे सुप्रीम कोर्टों पे और तुम्हारी मुख्तलिफ बिल्डिंग्स के ऊपर ये तालिबान का झंडा लगेगा।
जी आ, बिल्कुल
तालिबान तुम्हारे मुल्क को टेक ओवर करेगा। आप खुशी मनाइए बेशक, पर तब तक मनाइए जब तक ये तुम्हारे घर में घुस के तुम्हारे को नहीं मारते।
बिल्कुल आ, जी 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 मैं जाता हूं हामिद खान के पास। हामिद खान साहब, अब मैं आपके पास जाऊंगा और मैं आपसे एक और बात पूछना चाहता हूं। आपने देखा सर, वो वो लाल मस्जिद था ना जहीं पे पाकिस्तानी स्पेशल सर्विसेज ग्रुप ने असॉल्ट भी करा था और वहां का जो मौलवी था वो लेडीज सलवार पहन के भागा था सर, फिर वो पकड़ा गया था, आपको पता ही होगा। मौलवी साहब का नाम भूल रहा हूं, बड़े बड़ी इज्जत करता हूं उनकी मौलवी साहब की। वो लेडीज का जो सलवार होता है ना वो पहन के भागे थे वो, फिर वो पकड़े गए थे। पाकिस्तानी आर्मी ने ही उनको पकड़ा था, कॉर्डन में उनको पकड़ लिया था। वो पूरा चुन्नी वुन्नी डाल के, घूंघट वूंघट डाल के, proper you know with everything, accoutrements so to say, वो भाग रहे थे वहां पे वो मौलवी साहब।
बिल्कुल।
ये उन्हीं उन्हीं का लाल मस्जिद है जहां से। अच्छा, आप एक बात बताइए सर, ये ग्वादर में भी अटैक हुआ, ठीक है, वो भी हमारी साजिश है। कराची में ग्रेनेड ब्लास्ट हुआ, वो भी हमारी साजिश है। एक बात बताइए सर, आपकी इकोनॉमी डब्बा हो गई पूरी, वो किसकी साजिश है सर? आप स्पोर्ट्स में जीरो हो गए बिल्कुल, खाली हाथ वापस आए। वो डोवाल साहब, डोवाल साहब एनएसए जो है हमारे, उनकी साजिश है शायद। ठीक हो गया। पाकिस्तान डिप्लोमेटिकली आइसोलेटेड है, आप चाहे कितनी भी बोंगियां मारें सर, पाकिस्तान डिप्लोमेटिकली आइसो, ये मोदी जी की साजिश होगी, I am sure, I am sure. और अमित शाह जी तो अलग अलग साजिशें कर रहे हैं, सब लोग बैठ के सारा काम छोड़ के देश का, आओ साजिश करें।
मैं बताता हूँ, बिल्कुल।
चार बजे का वक्त हो गया, चाय के साथ साजिश, चाय पे साजिश, एक नया प्रोग्राम सर पीएमओ में। बताइए हामिद खान साहब, ये सब इंडिया की गलती है?
नहीं, मैं ये कहूँगा कि एक आप हकीकत को, रियलिटी को अंडरस्टैंड करें कि एक तरफ से आप खुद ही अपनी ही बात को आप जो है ना वो रद्द कर देते हैं। आप एक तरफ से तो कहते हैं कि जी अमेरिका जो है वो आ गया और अमेरिका चला गया। अब अमेरिका भी हमने भेजा है वापस, पहली बात तो ये है। अमेरिका अगर खुद शिकस्त खा कर गया है तो आप अमेरिका की शिकस्त जो है उसको अंडरस्टैंड करें। दूसरी बात यह है कि आप ये अंडरस्टैंड करें कि पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो इस खित्ते में सबसे सबकी साजिशों का मुकाबला किया, चाहे वो ईरान के बॉर्डर से इंडिया की साजिशें हों, कुलभूषण की शक्ल में हो या जिसकी मर्जी शक्ल में हो। हम सबूत के साथ बात करते हैं, आप ब्रेकिंग न्यूज़ बनाकर हवा में बात करते हैं। हम यूनाइटेड नेशन में डोजियर देते हैं, आप टीवी चैनल पे किसी भी श्वेता हो या कोई भी हो उनको बिठा के माइक पकड़ा के तो बातें शुरू करवा देते हैं बगैर सबूत के।
जी जी।
हम ये जानते हैं कि पाकिस्तान आज पाकिस्तान अफगानिस्तान में पुरअमन अफगानिस्तान बनाने के लिए कोशिशें कर रहा है। आप 25 साल पुरानी वीडियोस दिखाकर अवाम को गुमराह कर रहे हैं, मिसगाइड कर रहे हैं। पाकिस्तान ये कह रहा है कि आज के जो तालिबान हैं उन्होंने बड़ा वाज़ेह कहा है कि वो ह्यूमन राइट्स की भी वायलेशन नहीं करेंगे। उन्होंने बड़ा वाज़ेह ह्यूमन राइट्स भी दिए हैं।
आ,
आप पुराने क्लिप्स दिखाकर अवाम को डरा रहे हैं, गुमराह कर रहे हैं।
जी बिल्कुल।
रियलिटी आज की दिखाएं, आज जो है वो सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ है।
अच्छा ठीक है। हामिद खान साहब। जी जी जी।
आज वहां पीसफुल है, आज वहां अमन हो रहा है।
अंडरस्टूड बिल्कुल बिल्कुल अमन है पीस है इकोनॉमी वो कर रही है।
आज वहां तालिबान ने तालिबान ने आज पूरी कोशिश करके एक अमन
अच्छा ये ये मैं ना एक बात एक मिनट एक मिनट हामिद खान साहब को जरा लो करिए। हामिद खान साहब which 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 orifice do you breathe from? I mean I have not seen you breathing from your mouth or your nose. I, I mean what's wrong with you? आपको मैं कहता हूं रुक जाइए सर, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, आपको टाइम देते हैं, दो मिनट दो, आप पांच मिनट ले लेते हो, प्लीज इनका फेडर डाउन करिए।
नो आई टाइम देते हैं, आप क्लॉक लगा।
No, where do you breathe from? Hold on. Shweta, एक तो आप ये गलत गलत खबरें ना करें, आप प्रोपेगेंडा कर रही हैं यहां पे। ये ये हामिद खान साहब कह रहे हैं कि इनके हाथ में माइक पकड़ा दिया श्वेता के हाथ में, तो श्वेता प्रोपेगेंडा कर रही है यहाँ पे। तो एक तो इन्होंने प्रोपेगेंडा का इल्जाम लगाया है, झूठी झूठी खबरें, फेक वीडियोस, पूरा हिंदुस्तान, और इन्होंने नाम लेके बोल दिया कि जी आपने श्वेता त्रिपाठी के हाथ में माइक पकड़ा दिया और ये फेक न्यूज यहां पे वो कर रही हैं। खैर कोई बात नहीं सर, इसका भी हम आपको जल्दी जवाब दे देते हैं। आ, मलिहा जी हमारे साथ। मलिहा जी, मलिहा जी को स्क्रीन पर लाइए।
जी।
मलिहा जी एक बात बताइए, मैं एक बात यह पूछना चाहता हूं आपसे कि आप लोग तालिबान से चाहते क्या हैं?
जी।
पाकिस्तानी पूरे सोशल मीडिया में, और मेरा जवाब दीजिएगा, मैं आपको बिल्कुल, मैं तभी इंटरप्ट करूंगा अगर आप सवाल कुछ और होगा, जवाब कुछ और होगा। ये साजिशों की बातें और इसकी बातें उसकी बातें कि you know चांद से कोई आ गया, ये सब नहीं। मैम मेरे सवाल का जवाब दीजिए। मैं आपसे मलिहा जी एक बात ये पूछना चाहता हूं कि आप लोग तालिबान से चाहते क्या हैं? तालिब, पाकिस्तानी मीडिया, पाकिस्तानी सोशल मीडिया यह कह रहा है कि अब तालिबान जाएगा कश्मीर में और इंडियन आर्मी से दो दो हाथ करेगा। ठीक हो गया, ये मैंने भी खुद देखा है, तो मैं किसी की सुनी बात नहीं कर रहा। चलिए, स्वागत है आपका, आप बिल्कुल आइए कश्मीर में। लेकिन आप लोग अपनी फौज से इतना एक्सपेक्टेशन क्यों नहीं रखते? कभी चीन आपको लेके देगा मैम, कभी कश्मीर जो है आपको चीन लेके देगा, कभी एक मिनट रुक जाइए, मेरा सवाल खत्म नहीं हुआ, कभी तुर्की लेके देगा, कभी मलेशिया लेके देगा, कभी कोई लेके देगा, अब लेटेस्ट है तालिबान लेके देगा।
अच्छा।
किसी ने तो लेके दिया नहीं आपको कश्मीर। पर मैं ये कह रहा हूं, मेरा सवाल आपसे सिर्फ ये सवाल का जवाब दीजिएगा, मैं इंटरप्ट नहीं करूंगा, as long as you stick to the point. आप लोग कभी अपने फौज से क्यों नहीं कहते ईमान तकवा जिहाद फी सबील अल्लाह, जिहाद करेंगे? वो तो डीएचए के प्लॉट घेर रहे हैं, उनसे बोलो कश्मीर घेरे ना यार, आप उनसे बोलो कश्मीर जाएं, आप उनसे बोलो कमर जावेद बाजवा साहब से कि पांच पांच सौ गज के प्लॉट काट दें कश्मीर में मैडम, पांच पांच सौ गज के प्लॉट काट दें कश्मीर में, अंदर तो आए, अंदर नहीं आ रहे।
आपका सवाल हो गया? ये गौरव साहब, आप सवाल कीजिए, सवाल कीजिए, तकरीर ना कीजिए।
नहीं सुनिए, एक मिनट मलिया जी, एक मिनट, एक मिनट मलिया जी, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
अब अगर आपका सवाल मुकम्मल हो चुका हो तो मैं जी जी,
मेरा प्रोग्राम है, मैं भाषण भी दूंगा, मैं तकरीर भी करूंगा, मैं सवाल भी पूछूंगा, मैं जवाब भी दूंगा। अगर आपको कोई आपत्ति है तो बोलिए।
लेकिन मैं आपको गलत बात नहीं करने दूंगी, भले आपका प्रोग्राम है, अगर मैं इसमें गेस्ट हूँ तो मेरा भी इसमें स्टेक है, तो इसमें मैं आपको अपनी फौज के खिलाफ मिस इंफॉर्मेशन नहीं फैलाने दूंगी ना।
एक मिनट, पीसीआर, पीसीआर मलिया को, मलिया का वॉल्यूम डाउन करिए। I don't appreciate nonsense on my show ma'am. मैं चाह नहीं रहा था किसी लेडी से ऐसे बात करूं, लेकिन अगर आपको बात नहीं समझ में आती, you have you have got zero stakes. इसमें सारी स्टेक्स मेरी हैं और रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क की, आपकी जीरो स्टेक्स हैं। ठीक है, धन्यवाद बहुत बहुत आपका। आपके बिना भी प्रोग्राम चल सकता है। ठीक है, हामिद खान साहब को लाइए बीच में। हाँ हामिद खान साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप बताइए सर, मेरा सीधा सवाल है, आप अपनी फौज से तवक्को क्यों नहीं रखते सर? तालिबानी करेगा?
मैं ये समझता हूँ गौरव के as a as ethics to the media आपको सारे राइट नहीं होते। आप जब किसी को बुलाते हैं तो उसका भी राइट होता है, आप उसको सुने जरूर।
एक मिनट हामिद खान साहब, एक बात बताइए, एक मिनट, एक मिनट, मुझे स्क्रीन पे लीजिए पीसीआर।
ठीक, मैं ये मेरी बात सुन लूं, मैं मैं सिर्फ ये चाहता हूं, मेरी बात सुन, मैं आप
हाँ हामिद खान साहब, अगर बुरा ना माने एक पर्सनल सवाल पूछूं आपसे? नहीं, एक मिनट, एक पर्सनल सवाल पूछूं आपसे हामिद खान साहब, अगर बुरा ना माने तो।
जी जी
आपकी उम्र कितनी है?
42।
मैं 48 साल का हूं, मैं आपसे 6 साल बड़ा हूं। मैं आपको हामिद खान साहब बोल रहा हूं, आप गौरव कह रहे हैं। आपके बड़ों ने तमीज नहीं सिखाई सर, बड़ों ने कैसे बात करते हैं?
नहीं, मैं मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको गौरव साहब कोई चार बार बीच में बोलता हूँ, लेकिन आप सुनते नहीं हैं।
अब सुनिए, एक मिनट, आप सुनिए, एक मिनट, आप सुनिए, या तो सुनिए, एक मिनट, एक मिनट सुनो, एक मिनट, एक मिनट सुनिए, मैं आपको मैं आपको बड़ी इज्जत दे रहा हूं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तानियों को ना इज्जत हजम नहीं होती, पाकिस्तानियों को इज्जत हजम नहीं होती।
आपका मसला ये, आप मुझे सुनते नहीं हैं। और मेरी एक बात सुने, आप आपको शायद आप नहीं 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 नहीं, आपको ये शायद अंदाजा नहीं है, आप नहीं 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 नहीं, आप पर्सनल होंगे ना तो पर्सनल होना उतना ही मेरे मुझे भी आता है, आप समझे ये बात।
एक मिनट हामिद खान साहब, मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं, एक बात बोलना चाहता हूं, एक मिनट, एक मिनट हामिद खान साहब, नहीं नहीं नहीं, हाँ हाँ हाँ, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, एक मिनट, इनका फेडर डाउन करो, इनको मेरी बात सुनानी पड़ेगी, एक मिनट। हाँ हामिद खान साहब, ऐसा है sweetheart, I look young, I look young but I am not. तो आपको ये बात रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी। अब सवाल का जवाब दीजिए प्लीज, इनका फेडर अप करिए जी, सवाल का जवाब दीजिए सर, सवाल का जवाब दीजिए।
I don't I don't question I don't want to talk about personal thing.
आप सवाल का जवाब दे रहे हैं कि मैं कहीं और जाऊं?
मैं
सवाल का जवाब दीजिए सर प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, मैं आपसे इल्तिजा कर रहा हूं सर, प्लीज सवाल, सवाल का जवाब दें आप, बताइए।
मैं आपसे ये कह रहा हूं कि मैं सवाल का जवाब जरूर देता हूं, लेकिन उसके साथ साथ मैं ये जरूर कहूंगा कि अगर आप किसी गेस्ट को बुलाते हैं, आप उसको पूरा टाइम।
एक मिनट, इनका फेडर डाउन करो पीसीआर, इनका फेडर डाउन करो, इनके पास सवाल का जवाब। रमनीक मान साहब आप बताइए, इनकी सारी की सारी तवक्को क्यों है तालिबान से? ये अपने चीफ से क्यों नहीं कहते कि ईमान तकवा जिहाद फी सबीलिल्लाह, घोड़े पे बैठो तलवार लेके चलो, गाजी बनो, मुजाहिद बनो, जितने भी शायरों के नाम है, मीर तकी मीर, मिर्जा गालिब, सब बनो, क्यों नहीं कहते?
हाँ,
बताइए रमनीक मान साहब।
ये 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 सहराओं में घोड़े दौड़ाते हैं अपने ख्वाबों में।
अरे वाह इकबाल
दर हकीकत दर हकीकत वो तस्वीर, वो ऐतिहासिक तस्वीर, वो वो तारीखी तस्वीर जिसके अंदर आपका जनरल ए ए के नियाजी अपनी रिवॉल्वर और अपने बैज और अपने रैंक सरेंडर कर रहा है, वो असलियत है आपकी फौज की, वो सच्चाई आपकी फौज की। आपके मुल्क को तोड़ के एक नया मुल्क बना, ये आपकी औकात है, ये आपकी फौज की हैसियत, और वो ठीक है। आप अपनी फौज से इससे फालतू तवक्को भी मत कीजिएगा। और जोन सी बात आप कह रहे थे मिर्जा साहब कि वो सलवार पहन के, इनकी पूरी कौम को जनरल हरी सिंह नलवा ने सलवारें बना रखी हैं, और ये आज से नहीं, ये कराची से लेकर काबुल तक सब सलवारें पहनते हैं। क्यों पहनते हैं कि हमारे जनरल नलवा ने इनको छुपने के लिए, औरतों के बेस में बदलने के लिए इनको मजबूर कर दिया था। अभी सच्चाई इनकी सुनिए। ये कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ इसने, आप बताइए, आपके जनरल बाबर इफ्तिखार और आपके मोइन यूसुफ जो आपके ये एनएसए हैं, ये झक मारने गए थे आठ दिन अमेरिका में, अमेरिका के विड्रॉल से पहले। आप बताइए यार, आप आपकी एक डील हुई है, ये सब सारी दुनिया को पता है कि जिस हेस्ट में अमेरिका वहां से निकला है। पर आपको मैं एक बात बताता हूं, अमेरिका तब तक आपको सपोर्ट करेगा, आपकी आर्मी को सपोर्ट करेगा। आपको ये बातें वाज़ेह तौर पर पता होनी चाहिए कि 80 फीसद जो जीडीपी है अफगानिस्तान का वो एड पे चलता है। आप मुल्क कैसे चलाओगे बिना आतंकवाद के, बिना ड्रग्स के कैसे मुल्क चलाओगे? दूसरा, आपकी पूरी की पूरी फौज अमेरिका के पैसे पे पलती है, आपको इस बात का पता है, और तब तक पलेगी जब तक you are useful to America.
जी आ,
जिस दिन आप अमेरिका के लिए यूजफुल नहीं रहे, आप तालिबान जैसा, अफगानिस्तान जैसा पाकिस्तान का हाल हो जाएगा।
जी आ, जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है एकदम। मैं आ, अभी मैं जाऊंगा डायरेक्टली सुबुही खान साहब आपके पास। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं सुबुही खान साहब, ये पूरा का पूरा विक्टिम कार्ड प्लेइंग पाकिस्तानियों का, इंडिया ने साजिश कर दी, ये कर दी, इन लोगों ने अभी अभी एक फोटोग्राफ आई है जनरल फैज की, ये जरा फोटोग्राफ दिखाइए। जनरल फैज तालिबानियों के साथ कंधार में नमाज पढ़ रहे हैं, जरा एक बार फुल फ्रेम फोटोग्राफ दिखाइए। जनरल फैज जो हैं वो तालिबानियों के साथ नमाज पढ़ रहे हैं, वो भी कंधार में। प्लीज पीसीआर ये जनरल फैज बिल्कुल भी नहीं है, जनरल फैज की मूछें नहीं है। आप प्लीज जनरल फैज की फोटोग्राफ दिखाइए, नमाज पढ़ रहे हैं। अच्छा, फोटोग्राफ अभी आती होगी दोस्तों, nothing to worry about. Full screen पे लीजिए सारे गेस्ट को। ये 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 भाई हैं अपने, ये भाई हैं आप पारा वाले, जनरल फैज आईएसआई, ये मुल्ला बरादर के साथ कंधार में नमाज पढ़ रहे हैं। अच्छा, मैं सवाल ये पूछना चाहता हूं सुबुही खान साहब आपसे, गेस्ट को ले लीजिए स्क्रीन पे। सुबुही खान साहबा, मेरा सवाल आपसे यह है कि ये तालिबानियों के साथ भी नमाज पढ़ रहे हैं। हामिद खान साहब, इसके बाद आपके पास आऊंगा मैं और आपको पूरे दो मिनट दूंगा, पूरे दो मिनट दूंगा विदाउट इंटरप्शन, ठीक है? आपको अक्सर शिकायत होती है कि जब आप किसी गेस्ट को बुलाते हैं, आपने भी पूरी वो कंटेनर पे खड़े होकर इमरान खान वाली तकरीर कर दी, मैं आपको पूरे दो मिनट दूंगा। आप बताइए सुबुही खान, इन्होंने तालिबान के साथ भी नमाज पढ़नी है, कोई बात नहीं, इनका अपना मामला है, ठीक है। ये कह रहे हैं, इमरान खान का यह कहना है कि जो 20 साल अमेरिकन्स, 20 इयर्स जो अमेरिकन्स वहां पे रहे, वो एक ऑक्यूपेशन फोर्स थी। अब इनको सुबुही खान साहब को, साहिबा को शायद she is not able to hear us. Subuhi, आपको मेरी आवाज आ रही है? अच्छा सुबुही, आपको मेरी आवाज आ रही है? जरा if you can just confirm, आपको मेरी आवाज आ रही है सुबुही? नहीं, आ, कुछ ऑडियो, कुछ ऑडियो का प्रॉब्लम है, कोई बात नहीं, हम थोड़ी देर में आते हैं। हामिद खान, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप एक बात बताइए मुझसे हामिद खान साहब, ये पूरा जो मामला है पाकिस्तान का, इमरान खान का यह कहना कि साहब आजाद हो गया अफगानिस्तान, उन्होंने जहनी आजादी की बात करी, आपने सुना होगा, उन्होंने जहनी आजादी की बात करी, उन्होंने दो चार और लंबी लंबी अपनी छोड़ी तकरीरों में। मैं आपसे पूछना चाहता हूं सर, 20 साल तक जो अमेरिकन थे वहां पे, आप कहते हैं ना काबिज थे, अंडर कंट्रोल थे, जबरदस्ती, तभी तो आजादी मिली। जब कोई जालिम काबिज होता है उससे ही तो आजादी मिलती है, यही तो कहने का मतलब है आपका। उस जालिम को खाना कहां से जा रहा था, उस जालिम को असला बारूद कहां से, जालिम से मेरी मुराद है जो आप लोग कहते हैं अमेरिकन को, ठीक है जी, आप लोग कहते हैं जालिम ना, तो मैं भी जालिम कह रहा हूं। उनको खाना कहां से जाता था सर? उनको राइफल, एमुनिशन, असला बारूद, ये कहां से जाता था? 20 साल से क्या वो बिन कासिम पोर्ट कराची से होते हुए क्या वो नहीं गया? क्या पिछले 20 साल में अफगानिस्तान और तालिबान के ऊपर आप लोगों ने एयरबेसेस नहीं दिया अटैक करने के लिए? क्या आप लोगों ने अपनी जमीन 20 साल तक, पिछले साल सितंबर में भी सामान गया सर इमरान खान के रूल में। खान साहब जरा एक बात बताइए, कहने को बड़ा अच्छा आपने ट्वीट दाग दिया इमरान खान ने कि अब आजादी हो गई, जहनी आजादी फलाना ढमका। सर आप लोग तो खुद अमेरिकन से पैसे, कोalition रिलीफ फंड से पैसा किसको मिला? बिलियंस ऑफ डॉलर्स किसको मिले? अरबों डॉलर आप लोगों ने लिए। क्यों लिए? क्योंकि आप सामान भेज रहे थे अंदर से। आपने यही काम, यही काम, ये आप ब्रिगेडियर मलिक की किताब पढ़िए सर, द बेयर ट्रैप, उसमें भी उन्होंने यही लिखा है। आप लोगों ने सामान भेजा था वहां से जब पहला जिहाद हुआ था अफगानिस्तान में 79 और 89 के बीच में, तब भी आईएसआई का यही किरदार था। आज भी आप लोग यही कह रहे हैं। तो अगर आप दोनों तरफ से दोनों हाथ में लड्डू हैं आपके सर, हामिद खान साहब।
आप आप सिर्फ एक बात समझें कि हम हम ये कहते हैं कि जी वो जो 20 साल के अंदर गवर्नमेंट ने अगर उसके अंदर पॉलिसी के तौर पर गलत पॉलिसी बनाई और उसको अब रेक्टिफाई कर रहे हैं तो इससे इंडिया का कोई ताल्लुक नहीं बनता।
जी।
पहली बात ये। हम ये समझते हैं कि आज अगर पाकिस्तान एब्सोल्युटली नॉट पे खड़ा है, पाकिस्तान आज कोई बेस अड्डे नहीं दे रहा है, तो इसमें इंडिया क्यों आगे बढ़ बढ़कर अपनी जनाब वो ऑफर्स कर रहा है? इंडिया आज अमेरिका की गोद में वही करने जा रहा है, वही कुछ करने जा रहा है जिसका पाकिस्तान ने कीमत पे की है। पाकिस्तान ने 150 अरब डॉलर का इकोनॉमिकल लॉस किया।
अच्छा हामिद हामिद खान साहब, मेरा वक्त खत्म हो रहा है। हामिद खान साहब मेरा वक्त खत्म हो रहा है, मेरा वक्त खत्म हो रहा है।
दो मिनट दीजिएगा मुझे, दो मिनट, दो मिनट, दो,
हामिद खान साहब, मुझे शो रैप अप करनी है, और भी गेस्ट हैं। अच्छा एक मिनट, नहीं एक मिनट आपको दूंगा सर, मैं यहां पे नेटवर्क चलाना है कि आपको पूरा सौंप दें हाथ में चाबी रिपब्लिक की।
आप मुझे दो मिनट तो देना।
सुनिए मेरी बात, ये जो आप कह रहे हैं ना एब्सोल्युटली नॉट, ये इमरान खान झूठा है, ये किसी ने मांगे नहीं उससे बेसिस इमरान खान से। ये भाई विदेशों में गया, चौड़े होके कह रहा है एब्सोल्युटली नॉट. एक बात बता दो, किसने बेस मांगे? वो कौन सा बंदा था जिसने चिट्ठी लिखी इमरान खान को? वो कौन सा बंदा था जिसने फोन कॉल करा? यही पाकिस्तान की ऑपोजिशन पूछ रही है कि भाई साहब आपको बोला किसने बेसिस? किसी ने नहीं बोला या जाके एब्सोल्युटली नॉट. बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना absolutely not. Nobody asked Pakistan for bases. आज भी अमेरिकन बेसिस नहीं मांग रहे, उन्होंने तो एयर बॉम्बिंग सब बंद कर दिया। एब्सोल्युटली नॉट, झूठ बोल रहा है इमरान खान। और पाकिस्तान की जनता जो है वो चूरन खा के वैसे भी बेहोश हो जाती है, तो I don't blame them, please I don't blame them. Subuhi Khan साहिबा, मैं आपसे एक मिनट का इंटरवेंशन लूंगा, फिर मैं शो क्लोज कर रहा हूं।
श्योर जी।
प्लीज सुबुही खान साहब, आपके कमेंट्स।
देखिए गौरव जी, सबसे पहले तो मैं इनकी एक बात को बिल्कुल कंडेम करती हूँ कि इंडिया अमेरिका की गोद में खेल रहा है। सबसे प्राचीन सभ्यता है भारत और पूरा विश्व हमारी गोद में पला पोसा और बड़ा हुआ है, हम किसी की गोद में नहीं खेलते हैं। दूसरी बात मैं ये भी बोलना चाहती हूँ कि पाकिस्तान अगर अफगानिस्तान में चैनो अमन चाहता है तो पहले अपने देश में तो कर लीजिए भाई। इतिहास गवाह है कि मुसलमान कभी भी चैनो अमन से इस्लामिक स्टेट में नहीं रह पाया। मुसलमान चैनो अमन से सिर्फ और सिर्फ लोकतांत्रिक देश में रह सकता है और सबसे ज्यादा सुरक्षा और सम्मान के साथ भारत में रह सकता है। आज मुसलमान के साथ बुरा इसलिए हो रहा है कि उन्होंने इस्लाम का वो इतिहास नहीं जाना।
आज की दोस्तों हमने पूरी की पूरी डिबेट करी। एक हमारी पार्टिसिपेंट मलिया जी, वो तो भाग गई, उनको अच्छा नहीं लगा क्योंकि वो ज्ञान ज्यादा बांट रही थी। लेकिन बात यह है कि पाकिस्तान को खामियाजा भुगतना पड़ेगा। ये तालिबान जो प्रेम है ना, तालिबान प्रेम, इससे भगवान ना करे, मैं तो कह रहा हूं आज राखी का दिन है, भगवान ना करे वहां पे कोई बहन हो जिसके भाई को एक खरोच भी आए, पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, और आज राखी का दिन है। लेकिन जो तालिबान से हाथ मिलाएगा उसके साथ बुरा ही होगा, और पाकिस्तान ने तालिबान से हाथ मिला लिया है। बहुत बहुत धन्यवाद भारत पाकिस्तान घमासान में हमें ज्वाइन करने के लिए। मेरी टीम और मेरी तरफ से यहां सबको जय हिंद और राखी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक का बटन जरूर दबाएं। Thank you.